Hi guys, welcome back to Pariksha Guru academy. आज लेकर आए हैं आपके लिए फिर से एक बार gs gk के नाश्ते के बाद का डोज का पार्ट फाइव। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे टेलीग्राम चैनल Pariksha Guru एकेडमी को ज्वाइन करें। आ जाओ सारे लोग, जो लोग आते रहे यस सर यस सर लिखते रहे। रुक जाते हैं दो तीन सेकेंड, शुरू करें। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, गंगा नदी को बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? जमुना, पद्मा, यमुना या कृष्णा? तो गंगा नदी को बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? क्या हो जाएगा इसका right answer? Option B, Padma के नाम से जाना जाता है। और ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? जमुना के नाम से जाना जाता है। और गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों की संयुक्त जलधारा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? मेघना के नाम से जाना जाता है। ये नोट कर लें, important क्वेश्चन है। गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी दोनों की संयुक्त जलधारा को बांग्लादेश में मेघना के नाम से जाना जाता है। गंगा नदी आपकी कहाँ निकलती है? उत्तराखंड के गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को किस स्थान पर हुआ था? जीरादेई, सिवान, चंपारण या पोरबंदर? इजी क्वेश्चन है, ये तो बचपन से पढ़ते चले जा रहे हैं। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को किस स्थान पर हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पोरबंदर, गुजरात में। अच्छा, गांधी जी की मृत्यु कब हुई? तो 30 जनवरी 1948 को हुई। ठीक है, गांधी जी की मृत्यु कब हुई? 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे के द्वारा गांधी जी को गोली मारी गई। ठीक है, इसी वजह से 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत को राज्यों का संघ कहा जाता है? एक, दो, तीन या चार? है इजी क्वेश्चन में, लेकिन उसके साथ मैं आपको एक्स्ट्रा चीज़ें बता रहा हूँ जिससे कि आपको सारी चीज़ें एकदम याद हो जाएं। तो संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के राज्यों का संघ कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक। किसके? अनुच्छेद एक के तहत। क्वेश्चन नंबर फोर, तमिलनाडु राज्य की राजधानी कहाँ है? चेन्नई, बेंगलोर, तंजौर या रांची? अच्छा ये बताइए तमिलनाडु के सीएम कौन है और गवर्नर कौन है प्रेजेंट टाइम में?
तो तमिलनाडु के सीएम कौन है? पालनी के पालनी स्वामी, कलापक्की पालनी स्वामी करके नाम है। और गवर्नर जो है वो बनवारी लाल पुरोहित हैं। तो इसकी राजधानी क्या हो जाएगी? चेन्नई। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। क्वेश्चन नंबर फाइव, किस देश की मुद्रा को टका कहा जाता है? श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान या फिर इंडोनेशिया? तो किस देश की मुद्रा को टका कहा जाता है? इजी क्वेश्चन है। कुछ स्टूडेंट सोचते होंगे सर ये तो हम बचपन से पढ़ते चले आए हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बांग्लादेश। अच्छा, बांग्लादेश की वर्तमान में प्रेजेंट में प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो वो है Sheikh Hasina. Question number six, फूलों का अध्ययन को क्या कहलाता है? पोमोलॉजी, पीसीकल्चर, एपीकल्चर या हटीरकल्चर? इसे मैं सही कर देता हूँ, इसे मैं कट कर देता हूँ। ये फूल नहीं है, फल है, ठीक है। अब बताइए आंसर क्या है ये? फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोमोलॉजी, पीसीकल्चर, एपीकल्चर या हटीरकल्चर? तो फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पोमोलॉजी। अच्छा, जो फूल था, चलिए मान लीजिए फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंथ्रोलॉजी। देखते हैं question number seventh, Bhakra Nangal बांध किस नदी पर बनाया है, बनाई गई है? रावी नदी पर, चेनाब नदी पर, सतलज नदी पर या सिंधु नदी पर? तो भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाई गई है? कुछ का आंसर सही आ रहा है। तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option C, Sutlej नदी पर, जो कि पंजाब में स्थित है। क्वेश्चन नंबर एट्थ, जय संहिता किस ग्रंथ का प्राचीन नाम है? रामायण का, अथर्ववेद का, पुराण का या महाभारत का? तो जय संहिता किस ग्रंथ का प्राचीन नाम है? तो इसके राइट आंसर की बात करें तो आज हो जाएगा ऑप्शन डी, महाभारत, जो कि जय संहिता का प्राचीन नाम है। इसका एक और प्राचीन नाम है भारत, खाली भारत भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? महाभारत को तीन उससे जाना है, एक जय संहिता इसका प्राचीन नाम हो गया, फिर भारत, फिर महाभारत के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, आडियान भारत के किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु या उत्तराखंड? तो आडियान भारत के किस राज्य में स्थित है? इससे पहले तो नाम भी नहीं सुना होगा इसका।
कुछ का बी आ गया, तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option C, Tamil Nadu में। अडियान भारत के तमिलनाडु में स्थित है। क्वेश्चन नंबर टेन, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? लोकसभा के अध्यक्ष को, उपराष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को या इनमें से कोई नहीं? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? जाहिर सी बात है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उपराष्ट्रपति को। क्वेश्चन नंबर इलेवन, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने, जवाहरलाल नेहरू ने, सुभाष चंद्र बोस ने या भगत सिंह ने? तो दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? इजी क्वेश्चन है सारे, लेकिन मैं इसके साथ आपको डिटेल भी बताता हूँ। अच्छा, कब दिया गया था ये बताइए, कमेंट करिए फटाफट। तो कब दिया गया? उन्नीस सौ तैंतालीस को। और कहाँ से दिया गया? ये आपका जापान से दिया गया। जापान से टोक्यो की ओर बढ़ते हुए सुभाष चंद्र बोस ने एक टुकड़ी को लिया कि दिल्ली चलो, मतलब अंग्रेजों से लड़ने के लिए। ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option C, Subhash Chandra Bose ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हजामती दर्पण में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? हजामती दर्पण कौन सा होता है? तो ये आपका शेविंग वाला जो होता है, शेविंग वेविंग करते हैं तो वो हजामती दर्पण बोला जाता है। तो किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण का, अवतल दर्पण का, ए और बी दोनों का या गोलीय दर्पण का? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, अवतल दर्पण का। हजामती दर्पण में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण। हजामती में इस तरीके से होगा, ये दर्पण नहीं होगा, तो अवतल दर्पण का यूज। अच्छा, मोटरसाइकिल में जो लगा होता है मिरर, उसमें कौन सा लगा होता है? तो वो उत्तल दर्पण लगा होता है। english में बता दें एक बार, ये देखिए english में इसे बोलते हैं आपका कॉनकेव मिरर और ये होता है आपका कॉन्वेक्स मिरर। अवतल को कॉनकेव बोलते हैं और उत्तल को कॉन्वेक्स बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाथी गुम्फा किस रा-, खे-, र-, हम्म, थोड़ा मिस्टेक हो रही है, कोई नहीं। हाथी गुम्फा किस राज्य में स्थित है? ये से छोड़िए। हाथी गुम्फा किस राज्य में स्थित है? <clears throat> महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु या उड़ीसा? <clears throat> तो हाथी गुम्फा जो है वो एक शिलालेख है। क्या है? शिलालेख, जो कि खारवेल के द्वारा लिखे गए थे। जो आपका क्या नाम है, मगध साम्राज्य होता है, उसके बाद एक उड़ीसा के भुवनेश्वर में उदयगिरी पहाड़ी में स्थित एक शिलालेख मिला जो खारवेल के द्वारा लिखा गया, जो कि जैन धर्म से संबंधित था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उड़ीसा से। आगे समझ में, हाथी गुम्फा कहाँ लिखा गया? आपका उड़ीसा के भुवनेश्वर में उदयगिरी पहाड़ी पर एक शिलालेख मिला था जिसे खारवेल ने लिखा था। खारवेल एक राजा था मगध साम्राज्य के बाद का, उड़ीसा क्षेत्र में, और उसमें जैन धर्म के बारे में लिखा हुआ था। देखिए आ भी गया, क्वेश्चन भी आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हाथी गुम्फा का संबंध किस धर्म से है? बौद्ध धर्म से, पारसी धर्म से, जैन धर्म से या फिर ब्राह्मण धर्म से? तो हाथी गुम्फा का संबंध किसके धर्म से है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जैन धर्म से। Question number fifteen, Dhyanchand stadium कहाँ पर स्थित है? कानपुर, इलाहाबाद, लखनऊ या बनारस? तो ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लखनऊ में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मद्रास का नाम बदलकर चेन्नई किस वर्ष रखा गया? 1980, 1985 या 1996 या 2005 में? तो मद्रास का नाम बदलकर चेन्नई किस वर्ष रखा गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चेन उन्नीस सौ छियानवे में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, गोकक झरना कहाँ पर स्थित है? बीजापुर, बेलागांव, कर्नाटक, औरंगाबाद या कटक? तो गोकक झरना कहाँ पर स्थित है? देखिए गाइज, आपके लिए हम हर जगह से क्वेश्चन ढूंढ रहे हैं, जहाँ से क्वेश्चन मिल सकता है, जो क्वेश्चन आपके डायरेक्ट एग्जाम में आएंगे उसके लिए आपकी प्रिपरेशन करा रहे हैं। देखिए कोई क्वेश्चन कहीं से लेते हैं, कोई क्वेश्चन कहीं से लेते हैं, ताकि आपके हर टाइप की जीएसजी के कवर हो जाए। कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं होगा। तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option B, Belagavi, Karnataka. Gokak झरना कहाँ पर है? बेलागांव, कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर एटीन, अम्लीय वर्षा का मुख्य कारण है SO2 तथा NO2, carbon monoxide, carbon dioxide या नाइट्रो, नाइट्रो, नाइट्रस ऑक्साइड। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? कुछ बच्चों के सही आंसर आया। तो इसके राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन ए, SO2 और NO2। SO2 और NO2 जो होते हैं वो बादल में जाते हैं, जैसे कि बादल में गए, ठीक है, तो बादल में जाकर ये बादल के साथ क्रिया करके भारी हो जाते हैं। जब ये भारी हो जाते हैं तो फिर नीचे आते हैं, बारिश के रूप में नीचे आते हैं। और ये क्या होती है मुख्य, ये जहरीली गैसें होती हैं। तो ये जहरीली गैस होती है तभी जो होता है अम्लीय वर्षा होती है। आगे प्रोसेस पूरा समझ में आया? SO2 NO2 जब ये जलते हैं तो ऊपर जाते हैं, ऊपर जब जाते हैं तो बादलों के साथ क्रिया करते हैं, रिएक्शन होती है इनकी। और जब ये रिएक्शन होती है तो ये भारी हो जाते हैं, बादल क्या हो जाते हैं, भारी हो जाते हैं। अब वो मजबूर हो जाते हैं बरसने के लिए, तभी जो होती है अम्लीय वर्षा होती है, जो कि एक खतरनाक वर्षा है।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, आयात निर्यात bank की स्थापना किस वर्ष की गई? 1975, 1980, 1982, 1982, उन्नीस सौ पचानवे। तो आयात निर्यात bank की स्थापना किस वर्ष की गई? जो भी आपका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट bank कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ बयासी में। देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, गुड अर्थ, ये गुड नहीं होगा, गुड अर्थ पुस्तक के लेखक कौन है? Pearl S Buck, J L Mehta, B S Naipaul या फिर चंद्रशेखर राव। गुड अर्थ पुस्तक के लेखक कौन है? तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option A Pearl S Buck, जो कि गुड अर्थ पुस्तक के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? भवभूति, टोडरमल, बीरबल या अश्वघोष? इजी क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन बी टोडरमल, जो कि अकबर का राजस्व मंत्री था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं। हेमेटाइट किसका है इसका है? लोहे का, वो तांबे का, चांदी का, अबरक का या लोहे का? तो हेमेटाइट किसका है इसका? बहुत बढ़िया गाइस, डी ऑप्शन आ रहा है। तो इसके राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन डी लोहे का। लोहे के और भी अयस्क होते हैं, सिडेराइट होता है, लिमेनाइट होता है, हेमेटाइट होता है, मैग्नेटाइट होता है। तो कितने अयस्क होते हैं लोहे के? मैग्नेटाइट होता है, सिडेराइट होता है, लिमेनाइट होता है और हेमेटाइट होता है। ये लोहे के अयस्क होते हैं। इसे english में ओर्स बोलते हैं, ओर्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, संविधान सभा का गठन किस मिशन योजना के तहत किया गया? कैबिनेट मिशन, बेबेल योजना, क्रिप्स मिशन या माउंट बैटन योजना? तो संविधान सभा का गठन किस मिशन योजना के तहत किया गया? ये कराया हुआ क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन ए 1946 में। कब? तो कैबिनेट मिशन जो लाया गया था वो सर पैथिक लॉरेंस की अध्यक्षता में लाया गया था 1946 में, जो कि संविधान सभा का गठन किया गया। क्वेश्चन नंबर 24, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष या राष्ट्रपति?
तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन डी, राष्ट्रपति। भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। गाइस पिछली बार क्वेश्चन थोड़े टफ थे तो इस वजह से मैंने इस बार इजी क्वेश्चन लिए ताकि आप इस बार हल कर सकें अच्छे से। डेसिबल किसकी माप की इकाई है? प्रकाश की, ध्वनि की, विद्युत तरंग की या विद्युत धारा की? तो डेसिबल किसकी इकाई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ध्वनि की। हमारे कानों को सुनने के लिए पर्याप्त ध्वनि, पर्याप्त डेसिबल कितना होना चाहिए? 45 से 50 डेसिबल सही रहता है। इससे ऊपर या कम बढ़ने पर, कम बढ़ने पर हमें सुनाई नहीं आएगी, ऊपर बढ़ने पर हमारे कान के लिए खतरा होता है। क्वेश्चन नंबर 26, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, श्रीगुप्त या चंद्रगुप्त द्वितीय? तो गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी, श्रीगुप्त। देखिए गुप्त वंश का संस्थापक जो था, फाउंडर था, वो आपका श्रीगुप्त था। लेकिन अगर वास्तविक संस्थापक पूछा जाए, रियल फाउंडर, तो वो आपका चंद्रगुप्त प्रथम, जो कि विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है। और समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। सिनेबार किसका अयस्क है? मतलब सिनेबार किसका ओर्स है? सोना का, चांदी का, लोहे का या पारे का? तो सिनेबार किसका अयस्क है? इसका वो होता है फॉर्मूला एच जी एस। आप समझ गए होंगे एच जी एस। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन डी, पारे का। सिनेबार किसका अयस्क है? पारे का। क्वेश्चन नंबर 28, तानसेन का असली नाम क्या था? खुर्रम, प्रहलाद, योगराज या रामतनु पांडे? तो तानसेन का असली नाम क्या था, क्या है, मतलब क्या था या है, बात एक ही है। तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option D, Ramtanu Pandey, जो कि अकबर के दरबार का एक आठ लोग थे ना, तो अकबर का दरबारी था। क्वेश्चन नंबर थर्टी, आज सेकुलर एजेंडा पुस्तक के लेखक कौन है? भवभूति, शिवखेड़ा, अरुण शौरी या सलमान रुश्दी? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? अगर इसके राइट आंसर की बात करें तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, अरुण शौरी, जो कि आज सेकुलर एजेंडा पुस्तक के लेखक हैं। बढ़े आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ।
देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ट्वेंटी नाइन कर दिया, कोई नहीं, अरे क्वेश्चन मिलना चाहिए, ट्वेंटी नाइन थर्टी वन से कोई फ़र्क नहीं। दिल्ली भारत की राजधानी किस वर्ष बना? 1910, 1912, 1915 या 1920? अच्छा ये कमेंट करके बताइए कि दिल्ली, नई दिल्ली भारत की राजधानी कब बना? दिल्ली से नई दिल्ली राजधानी कब बनी? तो दिल्ली से नई दिल्ली जब राजधानी बनी थी वो 1931 में बनी थी, और दिल्ली जो भारत की राजधानी बनी वो 1911 और 12 में बनी थी। 11 भी आ जाती है डेट कभी-कभी और 12 भी आ जाती है। 11 में प्रस्ताव हो गया था और 12 में जो है पूर्णतः दिल्ली भारत की राजधानी बन गई थी। और ये किसके हुआ था? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के स्वागत में दिल्ली की राजधानी, दिल्ली राजधानी बनी थी। कौन थे? जॉर्ज पंचम के स्वागत में। क्वेश्चन नंबर 31 ये है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? हैदराबाद, मैसूर, गोलकुंडा या बीजापुर? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इजी क्वेश्चन है। इसके राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन बी, मैसूर, जो कि कर्नाटक में स्थित है। आपको एक बात शायद नहीं पता होगी, टीपू सुल्तान की हाइट लगभग सवा सात फीट के करीब थी, बहुत लंबे चौड़े मतलब इनकी हाइट थी। और सबसे पहले जो अंग्रेज़ों से लोहा लिया था, अगर पूछा जाए कि कौन सा सबसे पहले जो राजा था जिसने मुस्लिम, जिसने अंग्रेज़ों से लोहा लिया था, हालांकि इनके फादर थे लेकिन फादर ने इस तरीके से नहीं किया था, लेकिन इन्होंने काफ़ी उससे अंग्रेज़ों का विरोध किया था, ये भी याद रखें। और एक बार ये जंगल में, इनका एक किस्सा होता है, एक बार ये जंगल में शिकार करने जाते हैं, तो जंगल में जब ये शिकार करने जाते हैं तो इनका मुकाबला शेर से हो जाता है। तो ये क्या करते हैं, इनके पास भाला वगैरह होता है तो ये भाला वगैरह फेंक देते हैं और हाथों से शिकार करते हैं और ये शेर के जबड़े मतलब फाड़ देते हैं। अब अंदाज़ा लगाएं कितने ताकतवर होंगे ये। It is a real story, YouTube वगैरह पे इसकी वीडियोस भी मिल जाएंगी। क्वेश्चन नंबर 32, हाथी गुम्फा को किसने बनवाया था? राजा राज प्रथम ने, खारवेल ने, सिकंदर ने या बिंबिसार ने? तो किसने बनवाया था हाथी गुम्फा को? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? अभी मैंने ऊपर बताया था किसने, खारवेल ने। किसने? खारवेल ने। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ। आगरे के किले में मोती मस्जिद का निर्माण किस मुगल बादशाह ने करवाया था? जहांगीर ने, अकबर ने, हुमायूं ने, शाहजहां ने?
तो आगरे के किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? शाहजहां ने। और दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? शाहजहां ने। लेकिन उसमें जो मोती मस्जिद का निर्माण करवाया दिल्ली में, वो किसने करवाया था? औरंगजेब ने। ये याद रखें। देखिए, आगरे के किले में मोती मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने कराया, दिल्ली के, दिल्ली में मोती मस्जिद का निर्माण, दिल्ली के आगरे के किले में मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। Question number thirty four, Asia की रोशनी के नाम से किसे जाना जाता है? महावीर जैन, मोहम्मद साहब, ईसा मसीह या Gautam Buddha? The light of Asia के नाम से किसे जाना जाता है? इजी क्वेश्चन है ये, शायद टेंथ ट्वेल्थ क्लास में भी इसका चैप्टर है। तो द लाइट ऑफ एशिया के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन डी, गौतम बुद्ध को। Question number thirty five, Bandipur राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तराखंड या कर्नाटक? तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option D, Karnataka. देखिए गाइज, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जैसे कि आप क्या करें, कोई भी क्वेश्चन, अब ये स्टैटिक gk का, आप इसमें कुछ मतलब थ्योरी से याद नहीं कर सकते, अब आपको ये रटना ही पड़ेगा, मतलब याद करना ही पड़ेगा कि बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? कर्नाटक में। आप इसे कोई थ्योरी से नहीं याद कर सकते। तो इसके लिए आप इमेजिनेशन किया करिए, मतलब काल्पनिक चीज़, जैसे कि बांदीपुर, बांदीपुर आप सोचिए कि किसी को बांध के रखा तो वो क्या करेगा? नाटक करेगा। क्या करेगा? नाटक करेगा। जैसे कि आप बांदीपुर, बांदीपुर से हमने निकाला क्या, एक्सट्रैक्ट किया बांधना। अगर किसी को बांधोगे, एक मान लेते हैं, तो वो क्या करेगा? नाटक करेगा। तो नाटक से हम क्या पकड़ लेंगे? कर्नाटक। आगे समझ में आप आपसे याद होने लगेगा। चलिए मैं आपसे आप जो है आपको ट्रिक भी बताया करूंगा, जो भी क्वेश्चन होगी याद करने की वो आपसे ट्रिक भी बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, चकमा शरणार्थी का संबंध किस देश से है? म्यांमार, मलेशिया, श्रीलंका या बांग्लादेश? तो चकमा शरणार्थी का संबंध किस देश से है? देखिए चकमा जो शरणार्थी पाए जाते हैं मूलतः आपके पाकिस्तान में भी थे और बांग्लादेश में भी, म्यांमार में भी, भारत में भी ये आपके मिजोरम साइड में पाए जाते हैं, जो कि इनका धर्म होता है थारवेद एक धर्म होता है और हिंदू धर्म होता है। थारवेद भी वैसा ही होता है, पूजा अर्चना जैसा धर्म होता है इनका। कौन सा धर्म होता है अगर कभी पूछा जाए चकमा शरणार्थी का धर्म कौन सा होता है? थारवेद करके। तो ये मूलतः सबसे ज़्यादा आपके बांग्लादेश में पाए जाते हैं, भारत में भी हैं, म्यांमार में भी है, लेकिन म्यांमार में कम है। तो ऑप्शन के हिसाब से डी रहेगा। अगर ऑप्शन में बांग्लादेश नहीं होता है तो आप म्यांमार आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कच्चे फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड का, सल्फर डाइऑक्साइड का, एसिटिलीन गैस का या नाइट्रोजन गैस का?
तो कच्चे फले पका, कच्चे फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एसिटिलीन गैस का। अब तो आज के टाइम में काफ़ी ट्रिक है, कोल्ड स्टोर में रख दिया जाता है, अपने आप ही पक जाता है। उसके अलावा कार्बाइड पेपर होता है, उससे भी पकाया जाता है। Question number thirty eight, T शब्द का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से, गोल्फ से, टेनिस से या फुटबॉल से? टी शब्द का संबंध किस खेल से है? मैं इसकी भी आपको ट्रिक बता दूंगा थोड़ी। तो इसके राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन ए, क्रिकेट से। आपने सुना होगा टेस्ट क्रिकेट में टी समय हो गया तो वो उसे क्या बोलते हैं, क्रिकेट से संबंधित है। ये तो क्रिकेट जो देखते होंगे उन्हें समझ में आता होगा, तो क्रिकेट से संबंधित है। Question number thirty nine, English English channel को तैरकर, ये तैर को तैरकर होगा, ठीक है, तैयार नहीं है, उन्होंने लिख दिया तैयार। तो english चैनल को तैरकर पार करने वाला प्रथम भारतीय कौन था? मेहर सिंह, मिल्खा सिंह, एम सिंधु या अरविंद नायर? english चैनल जो ऐसा होता है जैसे कि आप बोल सकते हैं बहुत दूर तक की रेंज तक की नदी या वो दे दी जाती है, तो उन्हें पार करना होता है, एक टास्क होता है ये। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, मिहिर सेन। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, संपूर्ण संविधान किस तिथि में लागू किया गया? 24 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, 5 फरवरी 1950, 26 जनवरी 1950 या 24 जनवरी 1950? देखिए बनकर जो तैयार हो गया था हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू भी किया गया, लेकिन क्या पूर्णता जो लागू किया गया वो आपका कब किया गया संविधान? 26 जनवरी 1950 को। गाइस अपना स्कोर ज़रूर बताएं कि स्कोर हमारा इतना हो गया सर, और इस बार तो मुझे लगता है कि 40 में से 35 क्वेश्चन सही होंगे ज़्यादातर बच्चों के। अगर 35 सही हैं तो आपकी प्रिपरेशन अच्छी है। और आफ्टर वीडियो के बाद अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती, मैं उसके साथ आपको एक्स्ट्रा डिटेल बताता हूँ, तो आप वीडियो को दोबारा रिवर्स होके देख लीजिए कि जो चीज़ नहीं आ रही है वो फिर से देखें, समझ में आ जाती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जो एक बार में समझ में नहीं आती है, जब हम बार बार उसकी प्रैक्टिस करते हैं तो वो चीज़ हमें समझ में ईजिली आ जाती है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे Telegram channel Pariksha Guru academy Bareilly को ज्वाइन करें। Okay bye.